सभी दर्शकों को ऋषिपाल दून का नमस्कार। दोस्तों, आज हम पहुँचे हैं कोतकला में और हमारे साथ संत योगीनाथ शुक्राईनाथ जी बैठे हैं, जो अभी भैंसली का पूरा डीएनए करके आए हैं। वहाँ कहते थे कि आग लगती है बिस्तरों में, घर में, और वहाँ पर दो बच्चों की भी मौत होगी, एक बुढ़िया की भी मौत होगी। क्यों हुई, कैसे हुई, वो तो योगी जी बता पाएंगे विस्तार से। तो योगी जी प्रणाम।
प्रणाम जी प्रणाम, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप मठ में आए, आपका हृदय से धन्यवाद।
योगी जी, अभी मोबाइल के माध्यम से, कंप्यूटर के माध्यम से और टेलीविज़न के माध्यम से साइंस बहुत कुछ दिखा रही है, फिर भी समाज में पाखंड क्यों फैलता जा रहा है, इसका मुख्य कारण क्या है?
आप Tora Doon मीडिया के माध्यम से जितने भी दर्शक मुझे अभी देख पा रहे हैं, आप सभी दर्शकों का हृदय से आभार करूंगा कि आप मुझे अपने चलभाषी यंत्र की मुख्य स्क्रीन पर देख रहे हैं, सुन रहे हैं और जान रहे हैं। बंधुओं, पत्रकार ऋषिपाल जी के द्वारा ये जो प्रश्न मुझसे किया गया, ये वास्तव में समाज का एक ज्वलंत प्रश्न है और एक ज्वलनशील मुद्दा समाज के अंदर फिलहाल चला हुआ है। हम सब लोगों को इन बातों की तरफ विशेष तौर से ध्यान देना चाहिए, गौर करना चाहिए और अपनी अंतश्चेतना से खुद की जागृति को मैं समझता हूँ कि उदय करके विचार करना चाहिए। ऋषिपाल जी, जैसा आपने मुझसे पूछा है कि भी इस प्रकार का पाखंड क्यों हो रहा है, इस पूरे पाखंड के होने के पीछे का कारण यह है कि समाज के प्रबुद्ध लोगों की चुप्पी और जो समाज के जिम्मेदार लोग हैं उन लोगों में एकता ना होना, श्रेष्ठ लोगों का संगठन में ना होना और शास्त्रों का ढंग से प्रचार ना होना, वेद विद्याओं का प्रचार ना होना, गोरख योगी सहित जितने भी महान तपस्वी इस धरती के ऊपर जो इन पाखंडों के लिए अवरोधक पैदा हुए हैं, उन तपस्वियों के जीवनचर्या और चरित्र और आदर्श दिनचर्या का प्रचार जनता तक ठीक ढंग से ना पहुंचना ही इस पाखंड के बढ़ावे का मुख्य कारण है।
हाँ जी। देखो जी, हमारे भारतवर्ष में कृष्ण जी पर के योगी, रामचंद्र जी से, गुरु गोरखनाथ जी से बहुत योगी पैदा हुए, फिर भी मैंने को के अंधविश्वास बढ़ता जा रहा है। क्या उनकी बातों पे नहीं चलता संसार?
देखिए, भारतवर्ष के अंदर वैदिक विश्व राष्ट्र का इतिहास अगर आप पढ़ करके देखेंगे तो महायोगी गुरु गोरक्षनाथ जी महाराज तथा नज़दीकतम सदियों में अगर आप देखेंगे तो महान तपस्वी महायोगी मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम तथा नज़दीकतम पाँच हज़ार वर्षों में अगर आप देखेंगे तो महायोगी
हाँ जी।
और योगीराज श्री कृष्ण जी महाराज,
हाँ जी।
इनके साथ साथ अनेकों ऋषि, मुनि, ज्ञानी, तपस्वी, संत, विराट, परिव्राट, सम्राट, योद्धा तथा वीर क्रांतिकारी पुरुष, महापुरुष, देवता लोग भी हुए हैं। उन सबने अपनी अपनी वाणियों के माध्यम से, अपनी अपनी लिपियों के माध्यम से, अपने अपने ज्ञान प्रज्ञा के माध्यम से विशेष तौर पर समाज को तत्व देने का प्रयास किया है।
हाँ जी।
अगर आप गोरक्षनाथ जी की बात करें तो गोरक्षवाणी, अगर आप कृष्ण जी की बात करें तो राजगुह्य शास्त्र, और अगर आप भगवान श्री राम की बात करें तो पूरा मर्यादित जीवन रामायण, महर्षि वाल्मीकि की, की बात करें तो महाकाव्य, काव्य एक से एक हैं।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तुलसीदास जी की बात करें तो एक से एक काव्य, कबीर जी की बात करें तो कबीर वाणी, गरीबदास जी की गरीबदास जी की अपनी वाणी, तमाम प्रकार के संतों ने किसी न किसी माध्यम से हमारे को, हमारे चक्षुओं को एक नई चेतना विद्या के माध्यम से देने का प्रयास किया।
हाँ जी।
लेकिन आम जनता जनार्दन उनको ना पढ़ करके जीवन को जल्दी जीने के लालच में, चक्कर में, जो समाज के अंदर ओझा, तांत्रिक, पाखंडी, ढोंगी, आडंबरी, छद्मवेशी और जो भेष बदल करके जो ये अपने आप को जो बड़े-बड़े तांत्रिक बता करके जो समाज के सामने जो प्रस्तुत कर रहे हैं, इन पाखंडियों के चंगुल में समाज ज़्यादा ज़्यादा फंस रहा है और इनके चक्कर में फंस करके समाज लूट रहा है, पिट रहा है। इसलिए ये पाखंड बढ़ रहा है क्योंकि लोगों ने अपने महापुरुषों के जीवनचर्या को पढ़ना बंद कर दिया, खुद ने उन महापुरुषों के शास्त्रों का अध्ययन और अध्यापन करना और कराना बंद कर दिया और इन पाखंडियों के द्वारा मैनुअली बताए जा रहे टोने टोटके करके इसमें रस सुख का ढूंढता है। तो जो पाखंडों में जो सुख का रस ढूंढेगा वो भंवरा तो भटकेगा।
योगी जी, अभी एक घर में आग लग गई, दो बच्चे गुजर गए, आप भी वहाँ जाके देखा है आपने, डीएनए कराया है, तो वहाँ क्या लगे आपने, क्या समझा वहाँ पर लोगों को?
देखिए, केवल मात्र ये एक भैंसली राजस्थान के सादुलपुर जिला चूरू की ही एक घटना नहीं है, बल्कि पिछले दिनों इस प्रकार की एक घटना हमारे जींद के निकटवर्ती शहर में गुहाना में भी इस प्रकार की एक घटना आगजनी की हुई।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ हाँ जी, झज्जर में भी हुई।
उससे पहले झज्जर में भी ऐसी एक घटना हुई, उससे पहले राजस्थान की कोटपुतली में भी ऐसी घटना हुई। कई जगह इस प्रकार के झूठे षड्यंत्र रचे जा रहे हैं जिनको भूत आदि, तंत्र आदि क्रिया बता करके, ओपरी प्राई का बता करके लोग अपना चालाक लोग छलावा कर रहे हैं और अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं। जब कल मैं राजस्थान के सादुलपुर स्थित भैंसली गांव में जब जा कर के देखा तो भैंसली गांव में जिन दो बच्चों की निर्मम हत्या की गई और उसके साथ साथ एक वयोवृद्ध माताजी की वो हत्या वहाँ पर की गई और वहाँ उस परिवार से जब मैं जा कर के मिला तो उस परिवार ने मुझे बताया, उनकी एक बुजुर्ग महिला थी, उसने मुझे बताया कि हरियाणा के रोहतक के निकटतम गांव है मकड़ौली।
हाँ जी। हाँ
मकड़ौली गांव में कोई एक प्रदीप प्रदीप है, पूछा करता है, कोई साधु के कपड़े पहनता है, कोई पुलिस वाला है, कैसे क्या मैं उसको अच्छी तरह जानता नहीं हूँ, लेकिन वो भी मेरे रडार पर मैं लूँगा उसको भी, उसके ऊपर मैं कानूनी कार्रवाई करूँगा, मुकदमा दर्ज करा के रहूँगा।
हाँ जी। हम्म। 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 हम्म।
तो मुझे उस परिवार ने बताया कि जब हम प्रदीप के पास गए तो प्रदीप ने भी हमें यही कहा कि तुम्हारे ऊपर तो तांत्रिक ने कुछ किया हुआ है, और इस बात की मेरे पास वीडियो सबूत हैं जो उस परिवार ने मुझे बताया कि भी उन तांत्रिकों ने और उन जो अपने आप को ये बाबा बताने वाले लोग हैं इन्होंने, और जो मौलवी और मौलाना है उन्होंने, और जो ये षड्यंत्रकारी जो गांव-गांव में ओझा बैठे हैं जो पूछा वाले हैं, इन्होंने हमारे को डर और भय से भयभीत करने के सिवाय और कुछ नहीं किया।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी।
प्रदीप ने भी उनको यही कहा है कि आ, मैं कोई उतारा वगैरह कोई अग्नि का बना करके कहीं चौराहे आदि पर लगाऊंगा, तुम्हारे लिए मैं चालीस दिन के लिए ये कोई पूजा पाठ करूंगा, इस तरीके का बहाना और बकवास करके उस परिवार को डराया। तो लगभग लोगों ने उस परिवार के जो लोग इस घटना से अनभिज्ञ हैं कि कर कौन रहा है, उन लोगों को डराने के पीछे षड्यंत्र और जो पाखंड कर रहे थे वो तांत्रिक और ये ओझा और ये डुप्लीकेट और ये छद्म वैसे लोग कर रहे थे। मैंने वहाँ पर यही देखा कि एक तो तांत्रिकों का वहाँ ज़बरदस्त प्रभाव उस समाज के मन बुद्धि शरीर और आत्मा के ऊपर है।
हाँ जी।
दूसरा कि वहाँ पर जो कुछ हो रहा है उस पर जब मैंने वहाँ लोगों से पूछताछ की तो उस घर की महिलाओं ने मुझे ये बताया कि एक बिल्ली हमारे घर आती है और वो बिल्ली आकर के जब बोलती है, रोती है, तो उसी दरमियान हमारे यहाँ आग लगती है और उसी दरमियान कोई मौत होती है।
हाँ जी। हाँ जी।
अचानक आकस्मिक रूप से ऐसा हुआ कि जब हम वहाँ बैठे रहे, मैंने कहा उस बिल्ली का इंतज़ार करेंगे, चार घंटे हमने इंतज़ार किया होगा, एक अचानक से वो बिल्ली वहाँ आई और बिल्ली ने रोना धोना भी किया, इधर उधर खेतों में आवाज़ भी आ रही थी और बिल्ली रोई भी।
हम्म।
वो बिल्ली मेरे पैरों से भी दो तीन बार गुजरी, लेकिन मैंने उनको घर वालों का मैंने कहा अब ये बिल्ली भी खूब रो के दाप ली होगी, छकली होगी, अभी भी कोई आग नहीं लग रही, अभी भी कोई मरा नहीं है, यहाँ मैं मौजूद हूँ, क्यों पाखंड और अंधविश्वास करते हो।
अच्छा जी। हाँ जी। हम्म। हम्म।
मैंने उस परिवार को पाखंड से ऊपर उठने के लिए भी कहीं ना कहीं मोटिवेट किया। और वहाँ मैंने देखा कि कोई किसी भी प्रकार का कोई भूत नहीं, बल्कि ऊत व्यक्ति के द्वारा, चालाक व्यक्ति के द्वारा किया गया ये कर्म था, जिसने सोडियम की मदद से आग लगाई। सोडियम एक रासायनिक पदार्थ है। बंधुओं, दर्शकों, आप जितने भी मुझे देख पा रहे हो, गाली देना आप लोगों के लिए छोटा सा शब्द हो सकता है, आप कमेंट्स में मुझे गाली देंगे, मैं समझता हूँ आप अपने संस्कार प्रदर्शित करेंगे, लेकिन उस आपकी गाली से मेरे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
हाँ जी।
क्यों? क्योंकि हर एक कुत्ते का जवाब देना मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है।
हाँ जी।
मैं तो आप लोगों को जागरूक करने का प्रयास कर रहा हूँ।
आप जो गाली दे करके अपने आप का जो अपने संस्कार और अपने परिवार के और अपने विद्यालय के कुसंस्कार या संस्कार क्या दिखाएं वो आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ। आप आए इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। एक बार पुनः Tora Doon मीडिया का हृदय से आभार व्यक्त करूंगा और आप सभी दर्शकों को धन्यवाद।